तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो भाई सैमसंग FRP tool यहाँ पे एक नया निकल गया है, इसी के बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं। बड़ा खूबसूरत सा इसका इंटरफेस है, काफ़ी भाइयों ने तो इस टूल के बारे में पहले नाम भी सुना होगा, डाउनलोड भी किया होगा, काफ़ी टाइम से यूज़ भी कर रहे होंगे, लेकिन जिन भाइयों के पास नहीं है भाई उनका क्या, ठीक है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने से पहले थोड़ा इसके बारे में यहाँ पे समझ लेते हैं भाई कैसे काम करने वाला, कैसा टूल है, ठीक है। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ यहाँ पे मेथड देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले तो रीड इन्फॉर्मेशन लेके आप अपने मोबाइल को यहाँ पे कनेक्ट करवा लें, इन्फॉर्मेशन लेके कि आपकी जो पोर्ट है वो कनेक्ट भी है या नहीं है, ठीक है। उसके बाद रिमूव FRP कर सकते हैं। यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको काफ़ी सारे यहाँ पे जो है फीचर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे test mode, MTP, ADB, boot, downloading Odin, इस प्रकार से यहाँ पे ऊपर काफ़ी सारे फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद बात करें यहाँ पे टेस्ट मोड में रिमूव FRP का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं आप अपने मोबाइल को, ठीक है। यहाँ पे डिसेंबल कनॉक्स का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। डिसेंबल फैक्ट्री मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये डिसेंबल फैक्ट्री मोड क्या है, यानी कि आपका मोबाइल फैक्ट्री मोड में जा रहा है तो उसे आप वहाँ से बाहर निकाल सकते हैं, एग्जिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वो काम आएगा, ठीक है। और भी यहाँ पे सी एस जो आपकी सी एस सी फाइल होती है उसे आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। एम टी पी की बात करें तो यहाँ पे एम टी पी में भाई ब्राउजर ओपन कर सकते हैं, यूट्यूब ओपन कर सकते हैं, गूगल मैप ओपन कर सकते हैं, सैमसंग ब्राउजर ओपन कर सकते हैं। तो आज भी काफ़ी ऐसे मोबाइल हैं सैमसंग के जो कि भाई आज भी हमें यूट्यूब के मेथड से वहाँ पे बाईपास करने पड़ते हैं। सबसे पहले यूट्यूब ओपन करेंगे, उसके बाद गूगल क्रोम में जाएंगे, गूगल क्रोम में जाने के बाद वहाँ पे कोई भी ऐप की सहायता से उसे बाईपास करेंगे। आज भी कई मोबाइल ऐसे आते हैं भाई, हालांकि काफ़ी अपडेट आया है सैमसंग के ऊपर, बहुत सारे मोबाइल तो होने लग गए हैं, ठीक है, लेकिन काफ़ी मोबाइल आज भी ऐसे हैं भाई जो कि आपके इसी मेथड से होते हैं। तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं अगर ज़रूरत है तो। आपको फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं आप अपने मोबाइल को, हार्ड रीसेट, फैक्ट्री रीसेट दोनों एक ही होते हैं भाई, ठीक है। दोनों में आपका डाटा लॉस होएगा, पिन पैटर्न पासवर्ड जो भी होगा वो हट जाएगा, मोबाइल बिल्कुल क्लीन हो जाएगा जैसा आपका नया आता है। इनेबल स्क्रीन कोड यहाँ पे ये बीटा टेस्टिंग के लिए है, इसके बारे में बाद में बात करेंगे, फिलहाल बीटा टेस्टिंग में चला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे बूट की बात करें तो यहाँ पे बूट करवा सकते हैं आप। यहाँ पे रिमूव स्क्रीन लॉक का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जो कि बूट मेथड में आप बोल सकते हैं। जैसे कि मोबाइल को आप बूट मोड में कनेक्ट करवाते हैं, डायरेक्ट डाटा केबल लगाते हैं, तो उस जो है मोड में आप यहाँ पे स्क्रीन लॉक हटा सकते हैं। ये हालांकि इस सभी मोबाइल पे वर्क नहीं करेगा भाई, ठीक है। जो वर्क करता है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे डाउनलोड मोड की बात करें तो यहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं। डाउनलोड मोड में आपका मोबाइल बार बार जा रहा है उसे एग्जिट कर सकते हैं। जिस मोबाइल में एंड्रॉइड वर्जन फाइव सिक्स है उसमें आप FRP निकाल सकते हैं। फाइव सिक्स तो बहुत पुरानी बात होगी भाई, जे टू जा टू जे सेवन इस प्रकार के छोटे मोबाइलों में पहले आता था, अब तो जाके भाई एंड्रॉइड वर्जन तेरह चला हुआ है, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर जो ब्रेक हो जाता है, सॉफ्टवेयर का जो एरर आता है उसे आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। ज़्यादातर ये भाई ये आजकल सैमसंग के जो स्कूल वाले टैब आ रहे हैं ए सेवन उसमें देखने को मिलता है, जबकि हम उसे हार्ड रीसेट करते हैं तो ये प्रॉब्लम निकल के आती है, तो उसे आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से काफ़ी और भी मोबाइल है जिसमें सॉफ्टवेयर ब्रेक का एरर आता है तो उसे आप फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे FRP बाईपास कर सकते हैं। एंड्रॉइड वर्जन वही फाइव सिक्स वाला, ये मेथड वन है, मेथड टू है, टू मेथड यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ओडियन में क्या है भाई, ओडियन में वही सेम ही प्रोसेस है, जैसे आप ओडियन टूल से फ्लैश कर सकते हैं अपने मोबाइल को, वैसे ही यहाँ पे फ्लैश कर सकते हैं, ठीक है, सेम वैसा ही है यहाँ पे।
यहाँ पे जो है B B L file, A P file, C P file, इस प्रकार से यहाँ पे जो है फाइलें देके आप डायरेक्ट जो है फ्लैश कर सकते हैं। जिस भाई ने सैमसंग का मोबाइल फ्लैश किया उसको पता है ओडियन फ्लैश टूल सबसे बेस्ट है सैमसंग के मोबाइल को फ्लैश करने के लिए। तो इसके अंदर भी यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है कि आपको बार बार कोई और टूल यहाँ पे डाउनलोड ना करना पड़े, तो इस टूल के अंदर भी वो फीचर आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा टूल है भाई, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद भाई इसे इस्तेमाल करो, इस्तेमाल करने के बाद मेरे को इसका जो रिजल्ट ज़रूर बताओ कि कैसा टूल है, ये वर्क करता है या नहीं करता। वैसे तो भाई साहब वर्क करता है, हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, काफ़ी भाइयों ने इसको डाउनलोड किया है। लेकिन कई भाइयों को पता है क्या प्रॉब्लम आती है भाई, मैंने कल ही एक प्रॉब्लम का यहाँ पे सोल्यूशन निकाला था, शायद मैंने यहाँ पे डिलीट कर दिया वो। यहाँ पे मैंने दो तीन स्क्रीनशॉट लिए हुए थे डेस्कटॉप पे, तो वहाँ पे कुछ डीएलएल फाइल का एरर निकल के आता है कई भाइयों को। वो फाइल का एरर क्या होता है मेरे भाई, वो एरर होता है आपके पीसी के अंदर जो डीएलएल फाइल होती है ना, जैसे अगर मैं आपको यहाँ पे माई कंप्यूटर में चल के दिखाऊँ, यहाँ पे यहाँ पे चलते हैं हम यहाँ पे, तो यहाँ पे कुछ सिक्स, यहाँ पे थर्टी टू बीट्स के नाम से यहाँ पे एक फोल्डर आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। तो विंडो में चलते हैं, विंडो में यहाँ पे थर्टी टू के नाम से यहाँ पे एक फोल्डर मिलेगा। तो ये रहा, यहाँ पे सिक्सटी फोर भी है और यहाँ पे थर्टी टू है, सिस्टम थर्टी टू। तो इसमें आएंगे ना, यहाँ पे कुछ डीएलएल फाइलें होती है भाई, नीचे की तरफ आएंगे ये सभी डीएलएल फाइल आपको जितनी भी ये दिख रही है, जिनके लास्ट में डीएलएल लिखा हुआ है, तो ये आपकी डीएलएल फाइल है। इतनी तमाम फाइलें होती है इसमें। तो इनमें से कोई फाइल अगर आपकी डिलीट हो जाती है, यहाँ पे भाई देखिए, ये देखिए कितनी फाइलें हैं, ठीक है। तो कई बार विंडो बूट करवाते हैं तो उससे आपकी कुछ फाइलें डिलीट हो जाती है, तो उन्हें आपको मैनुअल डालना पड़ता है, उसके बाद उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाता है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे पास स्क्रीनशॉट भेज दो भाई, टीम व्यूवर की सहायता से आपकी मदद करूंगा जितनी मेरे से हो सकेगी, और उसके बाद उसके ऊपर भी वीडियो बना देंगे, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, बहुत जल्द मिलेंगे इस नेक्स्ट वीडियो में। और ऐसी वीडियो देखनी है भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपल एक्सट्रैक्ट करें, एक्सट्रैक्ट करते समय आपसे पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड सभी भाइयों पता है, Aj Mobile Repairing है भाई, उसमें जाने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक करके इस टूल को यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। सिंपल सा प्रोसेस है मेरे भाई, कोई ज़्यादा झंझट वाली बात इसमें नहीं है। आप जाइए डाउनलोड कीजिए, टूल का इस्तेमाल कीजिए और मेरे को रिजल्ट बताइए, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, बहुत जल्द मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो पसंद आए तो भाई वीडियो लाइक कर दो, कमेंट में मेरे को जरूर बताना टूल कैसा है, और चैनल पे पहली बार आया तो भाई सब्सक्राइब करो भाई, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरे भाई।